नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel में एक और नई वीडियो के साथ। अगर आप लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। कुछ दिन से क्वारी आ रही थी इस वीडियो में कि ओसीडी के बारे में, ज-, मतलब का ट्रीटमेंट कितना दिन लगेगा निमहांस में, कि-, क्या खर्चा होगा और कितने दिन मतलब वहाँ रहना पड़ेगा और कितने दिन में मतलब उसका मतलब असर दिखने लगेगा वहाँ के मतलब ट्रीटमेंट का। तो मतलब दो तीन कॉल आए थे, तो मतलब और भी मैं ऑलरेडी मैं इसमें दो तीन वीडियो बना चुका हूँ, मगर यूट्यूब का पता नहीं क्या एल्गोरिदम है, वो क-, हो सकता है सजेस्ट नहीं कर रहा अभी। और मतलब नए नए लोग जो देख रहे हैं या जो जानना चाहते हैं उन्हें सजेस्ट नहीं हो रहा। तो फिर मैं सोचा कि और एक वीडियो मतलब बना दूँ तो नए लोग जिसे ज़रूरत है वो फिर से देख पाएंगे। तो हम लोग आइए हम लोग डिटेल से बात करते हैं, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और मैं पूरा डिटेल से बताऊंगा एक क्या क्या मतलब कितने दिन लगेगा। तो सबसे पहले आप लोग को, को, को जब पता चल जाएगा कि ओसीडी है तो आप लोग निमहांस में जाएंगे ट्रीटमेंट के लिए। तो सबसे वहाँ मतलब आप ऑनलाइन ले एडमिशन या ऑफलाइन ले, वो ऑलरेडी मैं दो तीन वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ मेरे ही चैनल में। आप प्लेलिस्ट में एक बार खोल के देखेंगे, सारे डिटेल्स से मैं बताया हूँ, बोला हूँ पूरा ईच एंड एवरी डिटेल्स से कि ऑनलाइन सही रहेगा या ऑफलाइन, ऑलरेडी मैं ये डिटेल्स दे चुका हूँ। तो आप लोग सबसे पहले आप लोग जब जाएंगे वहाँ पर ओसीडी से ट्रीटमेंट करने के लिए, ओसीडी के लिए, तो वहाँ पर आपको जैसे आप अपॉइंटमेंट लेके अंदर जाएंगे तो आपको, आपको डॉक्टर क्या करेंगे, पहली बार में आपको उससे मेडिसिन, आपको कुछ सिम्टम्स आपसे कब पूछा जाएगा, पूरा डिटेल से डायग्नोसिस किया जाएगा आपका। मतलब, मतलब एक जो असिस्टेंट रहेंगे डॉक्टर के, वो पूरा डिटेल से आपके बारे में पूछेंगे, फिर फैमिली हिस्ट्री वगैरह जितना भी मतलब पिछला आप क्या कब से स्टार्ट कब से हो रहा है ये प्रॉब्लम, आपको क्या क्या सिम्टम्स हैं, क-, मतलब क्या फैमिली में कितने मेंबर हैं, क्या हैं, ये सारे आपको डिटेल से पूछा जाएगा। वो लोग सारे चीज़ लिखेंगे अपने मतलब वो अपने कागज़ में, मतलब एक डेढ़ घंटा, तब आपको फाइनल वो जो लिखेंगे वो डॉक्टर का असिस्टेंट रहेंगे, वो लिखने के बाद तब आपको डॉक्टर से मीट कराया जाएगा। जब जो हेड डॉक्टर रहेंगे इसके लिए, ओसीडी के लिए स्पेशलिस्ट रहेंगे, तब आपको देखेंगे। वो देखने के बाद आपको या तो फर्स्ट टाइम क्या करेंगे, आपको मेडिसिन लिख देंगे, आप फिर से आओ दो महीने तीन महीने के बाद आपका फॉलो अप डेट दे देंगे कि दो तीन महीने बाद फिर से मतलब आ जाना है। और एक जो है वहाँ एडमिशन करने के लिए कि नहीं मुझे वहाँ एडमिट होना है, तो वो आप जब तक मतलब आपका इच्छा नहीं रहेगा, आप उन्होंने प्रेस नहीं करोगे, तब तक वो लोग नहीं मतलब अपने से नहीं करेंगे, क्योंकि वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, उनका तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी बहुत भीड़ रहती है, क्योंकि डेली कितने मतलब ऐसे ही एडमिशन होता है वहाँ पर। तो आप, आपको अगर इच्छा है कि नहीं मुझे वहाँ पर एडमिशन लेना है, एडमिशन, और एक बात मैं बता रहा हूँ, एडमिशन लेके आप जब ट्रीटमेंट कराएंगे ना तो आपको बहुत इफ़ेक्टिव होगा, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा उससे। बल्कि आप वहाँ से दवाई लेके चले आएंगे घर में, आपको नहीं होगा उतना फ़ायदा। ये ऑलरेडी हम लोग को एक्सपीरियंस है, हम लोग पहली बार में हम लोग इसी तरह किए थे, वहाँ गए, दवाई ववाई दिए, आ गए और कुछ नहीं हुआ, मतलब और अल्टर हो गया दवाई, मतलब सूट नहीं किया, तो फिर हम लोग को दोबारा एक दो महीने बाद जाना पड़ा वहाँ पर। तो हम लोगों के साथ कुछ प्रॉब्लम था, तभी कोरोना वगैरह हो रहा चल रहा था, तो हम लोग तभी बाहर जा भी नहीं पा रहे थे। तो अभी आप लोग अगर ऐसा आप लोग को बहुत परेशानी हो रही है, खास करके स्टूडेंट और कम एज के ग्रुप के बच्चों को, तो आप लोग कोशिश करें कि वहाँ पर एडमिशन ले लें। और एडमिशन लेने के बाद आपको बहुत ज़्यादा मतलब बहुत इफ़ेक्टिव रहेगा। देख, और मैं सबसे पहले बोल रहा हूँ, एडमिशन जब आप लेंगे वहाँ पर तो आपको थोड़ा बहुत मैं कॉस्ट वगैरह बता देता हूँ क्या खर्चा पड़ सकता है वहाँ पर, हम लोगों को कितना लगा था वहाँ पर। तो आप लोग जब अंदर में खाना उना के लिए जैसे चार सौ रुपये मतलब four hundred rupees per day से रूम स्टार्ट है वहाँ पर अंदर में, जब psychiatry डिपार्टमेंट में ब्लॉक बी सी, आप लोग वहाँ पर चार सौ में शेयर है, सिंगल भी है, और छः सौ है जो थोड़ा सा अलग मतलब सेपरेट रूम रहेगा उसमें छः सौ में। और कुछ कॉटेज वगैरह है वो वो सब का थोड़ा और ज़्यादा है। और सबसे मिनिमम है पचास रुपया जो इमरजेंसी वार्ड है और डोरमेट्री है। थोड़ा वहाँ पे प्रॉब्लम होगी अगर शुरू में एडमिशन नहीं मिल पा रहा तो आप ले ले वहाँ पर, एक दो दिन बाद अप्लाई कर देंगे वहाँ पर ऑफिस में, तो आपको दो तीन दिन बाद आपको नया रूम मिल जाएगा। जो सिंगल में आप रहना चाहते हैं या डबल में, जिस तरह का आपको चाहिए, क्योंकि एक महीना मिनिमम दो से तीन सप्ताह तो वो लोग वहाँ पे रखते ही हैं। और चार सौ रुपये के हिसाब से आप जोड़ लें, अगर चार सौ रुपये में रहना है तो आप जोड़ लें, अगर एक महीने रहिएगा तो बारह हज़ार, छः सौ रुपया में रहिएगा तो अठारह हज़ार। और मेडिसिन का कॉस्ट आपका खुद का लगेगा।
जो भी मेडिसिन लाना पड़ेगा। और ओसीडी में बहुत कम मेडिसिन मतलब सिर्फ मात्र सुबह में दो मेडिसिन रहती हम लोगों को दिया गया था। और रात में एक सिर्फ सोने के लिए, नींद के लिए एक कोई मेडिसिन था मात्र, और कोई मेडिसिन नहीं था। और वहाँ पे खाना, हाँ मतलब वहाँ पे खाना भी अंदर में ही वो लोग अपना ही खाना देंगे। उन खाना के लिए एक सौ रुपया पर डे लगा था, दो टाइम खाना, एक टाइम, दो टाइम चाय, और जो कि मतलब ठीक ठाक रहता है खाना, साउथ इंडियन का खाना। और पेशेंट के साथ एक अटेंडर रहेगा जो आपको, जो भी पेशेंट है उनके साथ एक आदमी आपको जाना होगा। और बहुत ही अच्छा माहौल बन जाता है जब आप एक सप्ताह रहेंगे वहाँ पर, तो आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा, बहुत से घुल मिल जाइएगा आप, और तरह तरह के आपको पेशेंट मिलेंगे वहाँ पर जो इलाज कराने आएंगे। हम हम लोग जब जिस रूम में हम लोग स्टे किया था एक महीना, वहाँ पर एक था सिजोफ्रेनिया का पेशेंट, एक बाइपोलर डिसऑर्डर और एक डिप्रेशन का पेशेंट था। तो सबसे हम लोग को बहुत अच्छा खासा पता चला क्या ये सब ट्रीटमेंट और ये सब बीमारी के बारे में। तो एक्चुअली इसके बारे में ओसीडी ये सब जो बीमारी है इसके बारे में किसी को जल्दी नॉलेज रहता नहीं है। ये सब ये लोग पागलपन से इसको जोड़ देते हैं कि ऐसा अगर कोई दिमाग में हुआ तो पागल हो गया है, ऐसा नहीं है। सब अलग अलग टाइप का बीमारी, ओसीडी जैसे अलग है, बाइपोलर अलग है, मगर सबका सिम्टम ट्वेंटी थर्टी पर परसेंट सबका सेम रहता है। तो आदमी लोगों को लगता है कि ये पागल का ही बीमारी है, और ऐसा नहीं है। आप जब जाएंगे ऐसा अगर जो जिसे पता है तो वो तो उनको कोई दिक्कत नहीं है कि जो एक बार पढ़ लेंगे नेट उट में अगर उसके बारे में पढ़ ले ओसीडी या इस तरह का बीमारी है तो आपको बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो आप लोग आराम से वहाँ पे दिखाएं और फ़ायदा मिलेगा। मतलब आप सोचेंगे एक महीने में ही मिल जाए, नहीं, जब तक मेडिसिन वहाँ पे हम लोगों ने जब दिखाया था तो डॉक्टर बोले थे कि मिनिमम छः महीना लगेगा वो मेडिसिन जो बॉडी में एब्जॉर्ब होगा, उससे आपको धीरे धीरे ओसीडी का सिम्टम सब जाने लगेगा आपको। तो मतलब छः सात महीने में आपको असर दिखने लगेगा। तो तो हम लोग और कोई प्रॉब्लम हो और भी कुछ जानना चाहते हैं आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, मैं उनका रिप्लाई करूंगा। और मैं खर्चा तो आपको बता दिया कितना आ, मतलब कॉस्ट पड़ेगा आपको वहाँ रहने का और वहाँ जाने का ही जितना पड़ेगा, जाने आने का जो खर्चा होगा आपका होगा। और अंदर में मिनिमम एक महीने में हम लोग का बारह हज़ार के करीब पड़ा था। तो अब अभी हो गया हम लोगों का करीब दो साल हो चुका है तो अभी और कुछ चेंजेज हो सकता है वहाँ पर, मगर अभी भी हम लोगों को जाना पड़ता है वहाँ मेडिसिन लेने के लिए बीच बीच में। और मेडिसिन सिर्फ़ वहाँ, वो लोग मेडिसिन जो लिखते हैं, वहाँ पे बहुत कम कॉस्ट में मिलता है, वो गवर्नमेंट का ही मेडिसिन रहता है। आपको उस सेम मेडिसिन आप बाहर में लेंगे, मगर सेम कंपनी का नहीं मिलेगा। सेम जो कंपोजिशन होता है, वो बाहर में मिल जाएगी, मगर उसका दाम ज़्यादा रहता है। अगर वहाँ पे कोई टेबलेट का पत्ता का दाम अगर फिफ्टी रुपीज़ है तो बाहर में आप लेंगे तो उनका डेढ़ सौ से दो सौ पड़ जाएगा। मिनिमम मतलब वहाँ पे कॉस्ट बहुत मिनिमम रहती है। वो गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट के मतलब फंडेड हॉस्पिटल है और बहुत कम मतलब चार सौ पाँच सौ रुपये महीने में आपका मतलब जो मेडिसिन का खर्चा वो होता है ओसीडी में। और ज़रूर फ़ायदा मिलेगा, आप वहाँ जाएँ एक बार। अगर किस कोई भी आपका अपना कोई भी जान पहचान का या अपना रिलेटिव्स में प्रॉब्लम है तो आप लोग जल्दी ही कोशिश करें वहाँ जाने का। और कहीं लोकल वोकल में दिखा के जब थक चुके हैं, क्योंकि मुझे दो तीन कॉल आ चुका था, वो लोग एम्स में भी दिखा चुके हैं, तीन चार साल से एम्स में दिखा रहे हैं, कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। जब से एम्स में और भी कोई कोई प्राइवेट हॉस्पिटल का भी था, जो मुझसे बात हुई कि कोई फ़ायदा नहीं हो रहा वहाँ पर। तो आप प्लीज़ आप एक बार मेरा बात माने, आप लोग जाएं वहाँ पर, ज़रूर कोई फ़ायदा होगा। और कोई कुछ डाउट हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। वीडियो और लंबा हो चुका है, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ अगर अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और चैनल चैनल को शेयर करें। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।